Hello friends, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं Technical Vikash YouTube channel. दोस्तों, नोकिया ने Nokia six point one plus को जल्द ही इंडिया में लॉन्च करने वाला है। नोकिया एक्स सिक्स के global variant Nokia six point one plus को पिछले महीने ही लॉन्च किया गया था। इसके बाद से भारत में रहने वाले नोकिया के फैंस को Nokia six point one plus का बेसब्री से इंतज़ार है। अच्छी खबर है कि इस फ़ोन को जल्द ही भारत में लॉन्च किया जाएगा। नोकिया ब्रांड के इस स्मार्टफोन को हांगकांग में दो हज़ार दो सौ अट्ठासी हांगकांग डॉलर यानी करीब बीस हज़ार रुपये में लॉन्च किया गया था। अब नोकिया ब्रांड के स्मार्टफोन बनाने वाली company H M D global ने एक टीजर जारी किया है जो इशारा करता है कि इस फ़ोन को जल्द ही भारतीय मार्केट में लाया जाएगा। वैसे हैंडसेट को लेकर कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन उम्मीद है कि Nokia six point one plus smartphone के साथ Nokia five point one plus and Nokia two point one को भी लॉन्च किया जाएगा। फिलहाल लॉन्च की तारीख के बारे में कोई जानकारी नहीं उपलब्ध है, तो आज हम Nokia six point one plus के बारे में जानेंगे। आपको बता दें कि नोकिया एक्स सिक्स को सबसे पहले चीन में मई के महीने में लॉन्च किया गया था और Nokia six point one plus इसी हैंडसेट का एक वेरिएंट है। इसका मतलब है कि इसका maximum specification Nokia X six के जैसा ही होने वाला है। आपको बता दें कि Nokia six point one plus Android eight point one Oreo पे रन करता है। इसमें आपको फाइव पॉइंट एट इंच का full H D plus resolution वाला डिस्प्ले मिल जाता है, जो ten eight two into two two eight zero pixels के साथ आता है। यह गोरिल्ला ग्लास थ्री के प्रोटेक्शन के साथ आता है। स्मार्टफोन में डिस्प्ले नॉइस स्मार्टफोन को काफ़ी लुक देता है। अगर इसके एस्पेक्टेड रेशियो को देखें तो इसमें आपको नाइनटीन is to nine वाला एस्पेक्टेड रेशियो मिलेगा। इस फ़ोन में आपको ऑक्टा कोर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन छः सौ छत्तीस वाला प्रोसेसर मिलेगा और इसके साथ साथ चार जी बी की रैम भी दी गई है। Nokia six point one plus dual rear camera setup के साथ आता है। इसमें प्राइमरी सेंसर सोलह मेगापिक्सल का है और दूसरा सेंसर पाँच मेगापिक्सल का है। फ्रंट पैनल पे सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट शूटर दिया गया है। बेहतर फोटोग्राफी के लिए इसमें ए आई फीचर्स दिए गए हैं। स्टोरेज की बात करें तो इसमें कंपनी ने sixty four G B storage दी है और ज़रूरत पड़ने पे माइक्रो एस डी कार्ड के इस्तेमाल से इसके स्टोरेज को हम एक्सपेंड कर सकते हैं। इस हैंडसेट में तीन हज़ार साठ एम एच की बैटरी दी गई है जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यह अट्ठारह वाट के चार्जर के साथ आता है। यह चार्जर फ़ोन की बैटरी को पचास परसेंट से ज़्यादा चार्ज करने की क्षमता रखता है, वो भी तीस मिनट के अंदर में। तो ये थी Nokia six point one plus के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट न्यूज़। जैसे ही हमें इसके लॉन्चिंग डेट के बारे में पता चलेगा हम आपको वीडियो बनाकर जल्द ही बता देंगे।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।